जी फाइव पे Manoj Bajpayee की एक ऐसी मूवी आ चुकी है जिसमें कंट्रोवर्सी ना हो, ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। तो चलिए मूवी का रिव्यू स्टार्ट करते हैं और चिंता की बात कोई नहीं कि इसमें कोई भी स्पॉयलर्स नहीं होने वाले। और खैर अगर आपको रियल स्टोरी पता होगी तो स्पॉयलर्स से आपको इतना फ़र्क पड़ने नहीं वाला, तब भी मैं स्पॉयलर्स नहीं दूंगा, क्योंकि ये स्टोरी स्पॉयलर्स से ज़्यादा इस चीज़ पे फोकस करती है कि जो भी घटनाएं हुई थी उस पर आपको एक क्लोज़अप लुक दिखाया जाए। तो मूवी के बेसिक प्लॉट से बात कर लेते हैं। तो मूवी कहीं ना कहीं उसी स्टोरी पे बेस्ड है, आसाराम बापू वाले केस पे, बस नाम चेंज कर दिया है थोड़ा चीज़ों को फिक्शनलाइज करने के लिए। पर जो मूवी का टाइटल है sirf Ek Bandaa Kaafi Hai, वो आसाराम बापू पे नहीं, वो एक लॉयर पे कहानी को बेस करता है। उस लॉयर का नाम है पीसी सोलंकी, जिसका कैरेक्टर प्ले किया है Manoj Bajpayee ने। और ये दिखाया जाता है कि Manoj Bajpayee जो कि बहुत ही छोटे इंसान है और कैसे पावरफुल लोगों से भिड़ के स्ट्रगल्स को सॉल्व करके कैसे उस केस में आगे बढ़ते हैं। Manoj Bajpayee की बात कर ली जाए तो यहाँ पे उनका एक्सेंट भी उन्होंने जैसे चेंज किया है और जैसे भी उनकी पूरी एक्टिंग परफॉर्मेंस रही, जो one of the best acting performance कहा जा सकता है पूरे उनके करियर की। जो Manoj Bajpayee का कैरेक्टर है वो ना तो बहुत ज़्यादा रिच है, ना बहुत ज़्यादा फाइनेंशियली पावरफुल है, तब भी वो इतने लोगों से लड़ता है जो उससे फाइनेंशियली बहुत ज़्यादा रिच भी हैं और पॉलिटिकल रिलेशंस में भी उससे ज़्यादा पावरफुल हैं, तब भी इतनी अच्छे से जो जीत जाना वो कहीं ना कहीं एक मोटिवेशनल वाली फीलिंग तो देता ही है, साथ में एक बहुत ही तगड़ा वाला स्ट्रगल दिखाता है। मूवी फास्ट पेस्ड है, मतलब एक केस से दूसरे केस में जंप करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगाती है। इससे आपको प्रॉब्लम भी हो सकती है और आप इसको पॉजिटिव तरीके से भी ले सकते हो। अगर आपको ऐसा है कि एक केस के बाद हमें थोड़ा सेटल होना है, थोड़ा स्लो होना चाहिए, चीज़ों के ऊपर ध्यान देना चाहिए, तो आपको नेगेटिव लग सकता है। पर ये वेब सीरीज़ थोड़ी है, ये तो मूवी है ना। कुछ ऐसे सीन्स हैं जो एकदम गूज़बम्प्स वाले फील होते हैं। तो Manoj Bajpayee यहाँ पे दो स्टोरीज सुनाते हैं, एक स्टार्टिंग में और एक मूवी के एंड में। और स्टोरी सुन के आपको मज़ा तो आ ही जाता है और सच में एक नया पर्सपेक्टिव दिखता है जो सनातन धर्म की बात करता है। क्योंकि यहाँ पे कुछ लोग ये कह सकते हैं कि ये तो सनातन धर्म के अगेंस्ट मूवी है, पर Manoj Bajpayee का कैरेक्टर वहाँ पे यही बोलता है कि जो आसाराम बापू का कैरेक्टर इसमें बना है वो सनातन धर्म के सपोर्ट में है ही नहीं, वो तो एक राक्षस है, साफ साफ बोला गया है इसमें। ये मूवी अपने टाइटल को जस्टिस भी प्रोवाइड करती है, sirf Ek Bandaa Kaafi Hai, मतलब पूरा फोकस Manoj Bajpayee के कैरेक्टर पे होना चाहिए, इधर उधर की बातों पे नहीं। यहाँ पे आपको मे भी थोड़ा यहाँ पे नेगेटिव पॉइंट आ सकता है ये कि और कैरेक्टर्स पे, जैसे आसाराम बापू वाली साइड पे भी कुछ फोकस हो जाता तो उधर की भी चीज़ें थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती, ऑल दो मिलती हैं पर उतनी ज़्यादा नहीं। अब अगर केरला स्टोरी से इसको कंपेयर किया जाए तो ये मूवी थोड़ी डिफरेंट टाइप में जाती है, वो डिफरेंट में जा रही थी, मतलब कंट्रोवर्सी इसमें भी है, कंट्रोवर्सी उसमें भी है, पर हमने केरला स्टोरी का भी सपोर्ट किया था और इस मूवी का भी सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि अगर आप मूवी अच्छी बनाते हो, अगर उसमें फीलिंग्स ला पा रहे हो और वो फैक्चुअल है तो फिर मूवी अच्छी है, सिंपल सी बात है।
इस मूवी को देख के पूरे टाइम बस यही कमी लग रही थी, यही फीलिंग आ रही थी काश ये थिएटर्स में रिलीज़ होती, पर इसमें कोई इतना बड़ा बॉक्स ऑफिस स्टार नहीं है जो बहुत ज़्यादा पैसे ला सके या ऑडियंस को थिएटर्स तक खींच के ला सके। तो जी फाइव पर रिलीज़ करना यहाँ पर स्मार्ट डिसीजन था। अब ये रिव्यू का पार्ट नहीं है, पर मैं तब भी बता देता हूँ, मैं I M D B ratings check कर रहा था ऐसे ही जिसमें यूज़र रिव्यूज़ लिखे होते हैं, और वहाँ पे देख रहा था कि सारे यूज़र रिव्यूज़ जो वन आउट ऑफ टेन वाले हैं उनकी प्रोफाइल बस अभी बनाई गई है, मतलब मई में, मतलब जस्ट कुछ दिन पहले, और वो भी sirf Ek Bandaa Kaafi Hai का रिव्यू देने के लिए। तो आप समझ पा रहे हैं ना कि क्या चल रहा है यहाँ पे। तो ओवरऑल यही था मेरा मूवी का रिव्यू और इस मूवी को मैं रेट करूँगा नाइन आउट ऑफ टेन। आप बताइए आपको कैसी लगी sirf Ek Bandaa Kaafi Hai नीचे कमेंट्स में। वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग।